Hey guys, bloody daddy movie trailer देखकर सबको जॉन विक मूवी की याद आ गई थी। ऐसा लग रहा था कि एक जॉन विक जैसी ही मूवी बनाने की कोशिश की गई है। अब मूवी jio cinema पर रिलीज हो चुकी है और मूवी देखने के बाद साफ पता चलता है कि इसे जॉन विक से तो कंपेयर नहीं किया जा सकता। आपने रॉकी हैंडसम मूवी देखी होगी तो ये कुछ कुछ वैसी ही है। पहले आते हैं स्टोरी पर, तो पूरी मूवी एक रात की स्टोरी है। shahid kapoor ने एक एनसीबी ऑफिसर का रोल प्ले किया है जो ronit roy के एक बैग को पकड़ लेता है। बैग में 50 करोड़ का सामान है, लेकिन रोनित भी शाहिद के बेटे को किडनैप कर लेते हैं और शाहिद को मजबूर करते हैं बैग को वापस करने के लिए। अब शाहिद अपने बेटे को बचाने के लिए बैग वापस करने को तैयार तो हैं, लेकिन कोई और भी है जो शाहिद से बैग को चोरी कर लेता है। बिना बैग के अपने बेटे को शाहिद कैसे बचाते हैं, ये आपको मूवी देखने पर ही पता चलेगा। स्टोरी बहुत ही सिंपल है, ऐसा कोई सस्पेंस नहीं है जो आपको सोचने पर मजबूर कर दे। मतलब बोले तो एकदम जीरो सस्पेंस। आप आराम से स्टोरी प्रेडिक्ट कर सकते हो कि अब आगे क्या होने वाला है। अगर आपको एक्शन पसंद है तो ये मूवी आपके लिए है, लेकिन फैमिली के साथ मूवी बिल्कुल ना देखें क्योंकि मूवी में बहुत सारी गालियां यूज की गई हैं। एक्शन शुरू होने में टाइम लगता है, लेकिन एक बार शुरू होता है तो फिर आपको एक से बढ़कर एक एक्शन सीन्स देखने को मिलते हैं। मूवी का एक्शन टिपिकल बॉलीवुड एक्शन से हटकर है, लेकिन कुछ कुछ एक्शन सीन्स में कट ज्यादा हैं, जिसकी वजह से जो एक्शन सीन्स काफी कूल बन सकते थे वो फीके लगते हैं। अब आते हैं एक्टिंग पर, तो जितना जबरदस्त शाहिद का लुक है इस मूवी में, उससे कहीं ज्यादा जबरदस्त उनकी एक्टिंग है। इस बंदे को कोई भी रोल दे दो, ये उस रोल को अपना बना लेते हैं। अपने बेटे का खतरे में होने का डर शाहिद के फेस पर साफ झलकता है। डायना का रोल छोटा है, लेकिन अपने रोल से जस्टिस किया है। rajeev khandelwal की एक्टिंग ठीक है, लेकिन उनसे हमेशा कुछ ज्यादा की उम्मीद रहती है। ronit roy एज विलेन काफी दमदार लगते हैं, उनके एक्सप्रेशन ही काफी हैं किसी को डराने के लिए। मूवी को डायरेक्ट किया है ali abbas jaffar ने। इससे पहले वो सुल्तान और टाइगर जिंदा है जैसी मूवी बना चुके हैं। इस बार उन्होंने टिपिकल बॉलीवुड मूवी से हटकर कुछ अलग करने की कोशिश की है, जिसके लिए उनकी तारीफ तो बनती है। मूवी का बजट 200 करोड़ बताया जा रहा है, लेकिन मूवी देखने पर लगता नहीं है कि इसमें इतने पैसे लगे होंगे। क्या पूरा बजट एक्टर की फीस में गया है, ये हम कभी नहीं जान पाएंगे। मेरी तरफ से मूवी को 5 में से मिलेंगे 3 star. Full on action movie एक सिंपल स्टोरी के साथ बनाने के लिए। Thank you, आज के लिए इतना ही। comment करके जरूर बताइए आपको मूवी कैसी लगी।